Hello friends, welcome to my YouTube channel and this video will focus on sarsaparilla. Friends, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि मैं न्यू वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे sarsaparilla के बारे में, कौन-कौन सी परेशानी में आप इसका यूज़ कर सकते हैं, कितनी डोज में इसे लेना चाहिए। दोस्तों, यह मेडिसिन बहुत ही लाभकारी है, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। sarsaparilla प्लांट किंगडम की मेडिसिन है। इंडिया में, मेक्सिको में इसकी प्लांट पाई जाती है। स्किन डिजीज़ के लिए बेस्ट मेडिसिन है। किडनी डिजीज़, सोराइसिस, सूजन में, सिफिलिस, लिप्रोसी, रूमेटॉइड अर्थराइटिस में अच्छा काम करती है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा ब्लड प्यूरीफायर है। ये किडनी के फंक्शन को इंक्रीज़ करती है, जिसके कारण किडनी अच्छी तरह से ब्लड को साफ़ करने लगती है और हमारे ब्लड में जितनी भी गंदगी होती है, यूरिक एसिड है, यूरिया है, क्रिएटिनिन है, वो अच्छे तरीके से छनने लगती है और जो बॉडी में टॉक्सिक चीज़ें हैं उसको बॉडी से बाहर करने में मदद करती है। और जब गंदगी हमारी बॉडी से निकलने लगती है तो खासकर स्किन डिजीजेज है वो बहुत जल्दी ठीक होने लगती हैं, जैसे pimples, acne, eczema, psoriasis, syphilis, ये जल्दी ठीक होने लगती हैं। नेक्स्ट, ये मेडिसिन यूरिनरी ट्रैक्ट पे बहुत अच्छा काम करती है, जैसे किडनी, यूरेटर, यूरेथ्रा, ब्लैडर में इन्फेक्शन है, यूरिन में ब्लड आ रहा है तो उस केस में बहुत ही अच्छे काम करती है। नेक्स्ट, प्रोस्टेट ग्लैंड में इन्फेक्शन है तो वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ में अच्छा वर्क करती है। ऐसे पेशेंट में देखा गया है कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ होने के बाद बॉडी थिन होने लगती है, बहुत ही ज़्यादा वीकनेस हो जाती है, जॉइंट पेन रहने लगता है, तो ऐसी कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगर आपको जेनाइटल एरिया में अल्सर है, यूरेथ्रा से ऑफेंसिव डिस्चार्ज हो रहा है, पेशाब में जलन है, तो आप इस मेडिसिन को ज़रूर यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छी रिजल्ट देती हैं। sarsaparilla किसी भी पर्सन की स्टैमिना, एनर्जी को इंक्रीज़ करने में हेल्प करती है। ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। नेक्स्ट, अगर किसी को डाइजेशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम रहती है, like acidity, gas, loss of appetite, भूख ना लगना, तो आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगर किसी पर्सन को लीवर से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। ये medicine as a liver tonic भी अच्छा वर्क करती है। इस मेडिसिन को किडनी स्टोन के केस में ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को बार-बार किडनी में स्टोन होने लगे, यूरिन में सेडिमेंट्स मिलने लगे या लोअर एब्डोमेन में पेन होने लगे, पेट में और कमर में साथ-साथ दर्द रहे और फीवर भी आ सकती है, तो आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट, ये मेडिसिन बच्चों के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है। छोटे बच्चे जिन्हें यूरिनरी कंप्लेंट्स रहती हों, ब्लैडर में इन्फेक्शन हो गया हो या यूटीआई इन्फेक्शन है, तो यह मेडिसिन बहुत ही अच्छा काम करती है। बच्चों में अगर यूरिन पास करने के बाद और पास करने से पहले बहुत ज़्यादा दर्द होता है, बच्चे रोने लगते हैं तो उस केस में भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोस्टेटाइटिस के केस में यूज़ किया जाता है। किसी पर्सन के प्रोस्टेट ग्लैंड में इन्फेक्शन हो या इन्फ्लामेशन हुआ हो, अगर किसी पर्सन को रिकरेंट प्रोस्टाइटिस होता है तो ऐसी कंडीशन में भी इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर किसी मेल को रिकरेंट हर्पीज इन्फेक्शन होता है, स्किन इरप्शन, जेनाइटल एरिया में इरप्शन, ईचिंग है या किसी पर्सन को अल्सर फॉर्म कर रहा हो तो ऐसी कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर किसी पर्सन की स्किन ड्राई है, स्केली है, वाइट कलर का स्केल निकल रहा है तो आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक्जिमा की कंडीशन में भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर किसी पर्सन को स्किन में रैशेज़ होने लगे, स्किन में फीट में क्रैक होने लगे तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। sarsaparilla मेडिसिन को जॉइंट्स रिलेटेड प्रॉब्लम में भी यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को रूमेटॉइड अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है जिसके कारण सीवियर पेन बना रहता हो तो ऐसी कंडीशन में आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट किसी किसी पर्सन में यूरिक एसिड जमा होने लगता है जिसके कारण गाउट या गठिया की प्रॉब्लम होने लगती है तो आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर नेल्स में इन्फेक्शन हो जाता हो, पेन हो, पस फॉर्म करने लगे तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है हेडेक में भी अच्छा काम करती है। अगर राइट साइड में हेडेक हो या वर्टाइगो हो तो वहाँ भी इसे यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट अगर स्कैल्प में किसी तरह का इन्फेक्शन हुआ है तो आप इस मेडिसिन को बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट फीमेल्स में अगर मेंसेस लेट आ रहा है और कम आ रहा है या किसी फीमेल्स में मेंसेस आने से पहले स्किन में इरप्शन होने लगे, स्पेशली फोरहेड में होने लगे, तो आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं डोजेस के बारे में। अगर आप sarsaparilla 30 पोटेंसी में लेते हैं तो 4 ड्रॉप दिन में 3 बार लेनी है और अगर 200 में ले रहे हैं तो 2 ड्रॉप दिन में एक बार, और अगर मदर टिंचर फॉर्म में ले रहे हैं तो 15 ड्रॉप हाफ कप पानी में दिन में 3 बार लेनी है। नेक्स्ट दोस्तों sarsaparilla की सिरप भी मार्केट में अवेलेबल है। अगर आपको बहुत ज़्यादा बॉडी में ईचिंग रहती है तो 2 फाइल आप इसकी पीजिए, आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो ये था आज के वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।